इफ्तारी के लजीज डिशों में मंचूरियन बनाकर इसका भी आनंद लीजिए ताकि बच्चे भी खुश हो जाएँ। तो चलिए बनाते हैं। आज हम चिकन बॉल्स मंचूरियन बनाएँगे। मैंने 200 ग्राम चिकन ब्रेस्ट को पुदीने और दो हरी मिर्च डालकर ग्राइंड कर लिया है। इसे एक बाउल में हम डाल लेते हैं। साथ ही हम इसमें एक कप cabbage, एक carrot और एक शिमला मिर्च, एक प्याज बारीक बारीक टुकड़ों में काट कर इसमें मिला देंगे। इस तरह से इसको बाउल में डालने के बाद आधी चम्मच कुटी काली मिर्च, नमक, green chilli sauce, red chilli sauce, schezwan chutney, soya sauce, vinegar, tomato sauce, chaat masala और एक चम्मच कॉर्नफ्लोर, एक चम्मच मैदा डाल देंगे। इसमें एक चम्मच चाट मसाला भी हम डालेंगे ताकि उससे चटपटा टेस्ट भी आए। इन सारी चीज़ों को हम एक साथ मिक्स करेंगे। अच्छी तरह से इसका एक पेस्ट बना लेंगे। ये ड्राई नहीं बनेगा, ये थोड़ा गीला बनेगा, लेकिन ये हाथों से उठाने में कोई परेशानी होगी नहीं। इसे हम गोला बना बना कर तेल में अच्छी तरह से फ्राई कर सकते हैं। ये देखिए, इस तरह का पेस्ट इसका बन के तैयार है। इधर कढ़ाई में तेल गर्म हो गया है। हम हाथों से थोड़े थोड़े उठाएँगे और गोला बना बना के इस तरह से एक एक करके कढ़ाई में डालते जाएँगे। फ्लेम को लो मीडियम रखेंगे और बीच में हिलाते हुए इसको फ्राई होने देंगे। जो हो जाएगा उसको हम एक एक करके निकालते जाएँगे। जो ब्राउन दिखने लगे उसे हम निकालते जाएँगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरी इसी तरह की वीडियो आप तक पहुंचती रहे। तो ये देखिए, हमने जो लाल हो चुका है, ब्राउन हो चुका है, उसे हम एक एक करके निकालते जा रहे हैं ताकि वो ज़्यादा पक ना जाए, ज़्यादा वो जल ना जाए। तो इस तरह से हम इसको हिलाते हुए बाकी के जो हैं उसे भी हम फ्राई कर लेते हैं और फ्राई करके हम इसे बाहर निकाल लेंगे एक प्लेट में। तो ये सारे के सारे हमने एक प्लेट में निकाल कर रख लिए। ये देखिए, अब हम एक पैन चढ़ाएँगे और पैन में दो चम्मच तेल गरम करेंगे। तेल के गरम होते ही इसमें बारीक कटे हुए लहसुन और हरी मिर्च काट कर डालेंगे। इसका कलर चेंज हल्का सा होने तक हम इसको फ्राई करेंगे। उसके बाद में इसमें एक प्याज को काट कर हमने उसके सारे पत्तों को खोल लिया है, उसे भी हम इसमें डाल देते हैं। गाजर आधा कप घिसकर डाल देंगे और शिमला मिर्च के बड़े बड़े टुकड़े काट कर हम इसमें डालकर हाई फ्लेम में इसे सोते करेंगे। 15 से 20 सेकेंड तक इसको हम सोते करेंगे ताकि ये थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए। अब इसमें आधी चम्मच नमक डालेंगे। Schezwan chutney, soya sauce, vinegar, green chilli sauce और कुटी हुई काली मिर्च डालकर इसे हम मिलाएँगे। अच्छी तरह से इसे मिलाने के बाद हम इसमें कॉर्नफ्लोर का घोल बनाकर रखे हैं। कटोरी में एक पतला सा घोल, इसे भी हम इसमें डाल देंगे और डालने के बाद हम इसे पकाएँगे। तो चलिए अब इस समय पर हम कॉर्नफ्लोर इसमें डाल देते हैं। तो ये कॉर्नफ्लोर डालकर हमने इसे मिलाने हैं अच्छी तरह से। तो इसे भी हम एक मिनट तक मिलाकर पकाएँगे ताकि कॉर्नफ्लोर अच्छी तरह से पक जाए। ये जब गाढ़ा लगने लगे तो इसमें हम थोड़ा सा पानी भी डाल सकते हैं। तो ये मेरा गाढ़ा लग रहा था, इसमें थोड़ा सा पानी डालकर फिर से हम इसे चला लेते हैं। इसमें अब हम चिकन के बॉल्स डालेंगे। तो ये चिकन के बॉल्स डालकर अच्छी तरह से मिलाएँगे ताकि सारे बॉल्स में मसाले अच्छी तरह से लिपट जाए। तो इस तरह से अब इसमें हम कुटी काली मिर्च ऊपर से डालेंगे और फिर से इसे अच्छी तरह से मिलाएँगे। ये तैयार हो गया है। इसे अब हमें निकालने हैं। तो निकालने से पहले हम इसमें हरा धनिया ऊपर से डाल देंगे और इस तरह से अच्छी तरह मिला लेंगे। अब हम इसे एक बाउल में निकाल लेते हैं। ये तैयार हो गया है। बॉल भर के हम सर्व करेंगे। तो फटाफट से हम इसे बॉल में निकाल के पूरा बॉल भरते हैं। तो इस तरह से आप अपने घर में बनाइए। ये बच्चों को बहुत पसंद आता है। अंदर से सॉफ्ट है, बाहर से क्रिस्पी, तो देखने में भी अच्छा, खाने में भी अच्छा। तो इस बार इफ्तारी में आप इसे भी शामिल कीजिए, शामिल करके देखिए, सभी खुश हो जाएँगे, बड़े भी खुश हो जाएँगे, बच्चे भी खुश हो जाएँगे। उन्हें लगेगा ये मार्केट का मंचूरियन हमें खाने को मिल गया। ये देखिए, इस तरह से इसे काट कर दिखाते हैं। ये देखिए तो इस तरह से आप भी बनाइए और अपने बच्चों के साथ, अपने फैमिली के साथ इंजॉय कीजिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना और अपने परिवार का ध्यान रखें।